पाकिस्तान की विज्ञान और तक्निकी मंत्री फवाद हुसेन चौधरी कितने ज्यानवान और बुद्धिमान हैं इसका अंदाज़ा तो उनकी उलचुलूल बातों और बेहुदा ट्वीट से लगाया ही जा सकता है आए दिन अपने इसी तेजस्वी ज्यान की वजह से सोशल मीडिया में उनकी फजीहत होती रहती है लेकिन मजाल क्या कि वो मान जाए हर बार अपनी इज़त की लूटिया डुबाने के बाद फिर वो खुद की बिज़िती कराने आ जाते हैं और इस बार तो उन्होंने हधी पार कर दी जमो कश्मीर को लेकर उनकी बॉखलाहट अब भी कम होने का नाम नहीं ले रही है इसलिए फवाद के यान की धारा एक बार फिर फूट कई वो भी भरी सभा में फवाद ने एक सभा को संबोधित करते हुए कहा कि पाकिस्तान कश्मीर में सैटलाइट के जरीए लोगों को इंटनेट मोहया कराएगा उन्होंने कहा कि आज के दौर में इंटनेट लोगों का मौलिक अधिकार है हम कश्मीर के लोगों को सैटलाइट के जरीए इंटनेट की सुविधा मोहया कराने की संभावना पर काम कर रहे हैं और इसके लिए हमने राश्ट्री एजन्सी स्पेस एन अपर एट्मोस्फियर रिसर्च कमिशन से संपर किया है चलिए आपको फवाद का नया नया ग्यान सुनाते हैं तो उसकी टेकनिकल पॉसिबिलिटी जो है वो कैसे है इंटनेट जो है वो आजकल दुनिया उसको एक फंडमेंटल राइट मानती है बन्यादी हक मानती है लोगों का इनसानों का और आज मकبूजा कश्मीर के लोग जहां पर बाकी अपनी बुन्यादी इंसानी हकुक से महरूम है वहीं पर इंटरनेट की स्वोलत से महरूम है और ये जुरूरी है कि हम ऐसे एक्दामात लें जिससे कि मकबूजा कश्मीर में इंटरनेट बहाल हो सके फवाद का ये कहना था कि लोगों के हस्ते हस्ते पेट में दर्थ हो गया सोशल मीडिया पर उनका जम कर मजाक उडाने लगे पवन के से इन नाम के ट्विटर यूजर ने कहा कि फवाद चौधरी का क्या फ़नी आइडिया है पाकिस्तान के तकनीकी मंत्री एक बहुत बड़ा मजाक है तो वहीं अश्विनी संधू नाम के यूजर ने लिखा कि सैटिलाइट के जरीए भारत से टिमाटर चुराने का आइडिया कैसा है भारतियों के लिए सबसे बड़ा मजाक बनने के बाद धन्यवाद पेट अच्छा हो जाता है तुम्हारे जोक सुनकर साहिल नाम की यूजर ने लिखा कि ये तो पाकिस्तान का जेठा लाल है तो एक यूजर ने कहा कि क्या ये तकनीकी मंत्री है वहीं अधनान नाम की यूजर ने तो उन्हें पाकिस्तान की ही याद दिला दी उन्होंने कहा कि पंजर में पिछले डेर महीने से बिना किसी बात के इंटरनेट बंध है खुदारा पहले अपने लोगों के बारे में सोचो दूसरे के बारे में बात ले एक यूजर ने कहा कि प्लीज सेटलाइट वॉर का खेल मत खेलो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बुरा होगा तो देखा आपने कैसे फवाद का सोशल मीडिया पर मज़ा खुडाये गया हालांकि उनके लिए कोई नई बात नहीं है उनके नाम तो ऐसे बयानों की एक लंबी फिहरिस्त है इससे पहले उन्होंने भारत केमिशन चंद्रयान टू पर भी विवादत चिपड़ी की थी और कहा था कि जो काम आता नहीं पंगा नहीं लेते ना डियर इंडिया बहराल पंगा तो बिना सोचे समझे अक्सर फवाधी लेते रहते हैं जो हमेशा उन पर ही भारी पड़ जाता है